कि अपिशेल यूट्यूब चनल में आपका फिर से एक बार स्वाग रहते हैं और मैं आपके सामने अब आज टैंस का नया पार्ट लेगे आपके सामने हूं तो चलिए दोस्टो हम लोग अपना आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और मैंने जट साब को पहले ये दो वीडियो से में बता चुका हूं कि प्रेजेंट टैंस क्या होता है पास्ट टैंस क्या होता है उससे रेलेटेट कैसे फॉर्मले हैं जो आपको याद में रखने है उसलिधा है फिर हमें देख लिये थी कि छाट आई के हमने अलग अलग उनके पार्ट स्टेक लिये थे यह टैंस Phiर अपना पर्फेक्ट होता है और फिर perfect continuous कर्या होता है 59 बेश में ऐसे मंग सेम भी चीछ करेंगे आज के वीडियो में वह..? जैसे हम मैंने present or past complete कलिया है तो आज के वीडियो में हम लोग future tense की बात करेंगे किस की बात करेंगे future tense की बात करेंगे हना तो सबसे पहले बात करेंगे तो future tense की तो future tense हमेशा आपको बता है जब भी कोई कार होने कि अगर कहीं भी बात की जाया है मतलब यह नहीं कि अभी हो रह यह हो जाएगा मेरा future मतलब मैं कल की बारता रहाँ कि कल में वहाँ जाने वाला हूं इस तरीके कि अगर आपको example या sentence देखने को मिलते हैं तो वो किस के अंडर आते हैं वो आते हैं अपने future tense के अंडर ठीक है चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हमारे सबसे पहले tense की जो ह हमारा future indefinite tense या जिसको आप कर सकते हैं simple future तो simple future tense के अगर मैं बात करूँ तो इसमें आपको ध्यान रटने वाली चीज क्या है कि इसमें वाग के क्या है हमेशा गा है गी है या गे है मतलब इन चीजों पर जब भी वाग के का अंत होता है जैसे जैसे गा है गी है और गी में जो भी वाग के अंत होते हैं इनको किसके अंडर रखा जाता है इसको simple future या future indefinite के अंदर रखता है जैसे मैं खाना खाओंगा तो इसमें आख्री में क्या रहा है गा वो खाना खाईगी यह क्या हो रहा है हम वहाँ जाएंगे तो इस तरीके के जब भी वाक्यों में क्या ह हो रहा है अंत में क्या रहा है गा गी अगे आ रहा है तो आप यह समझ जाए कि महां पर किस का प्रयोग किया जा रहा है तो महां पर किस चैंस का प्रयोग कि जा रहा है तो इसका फॉर्म्ला देख लेते हैं तो इसका फॉर्म्ला क्या है दोस्तों इसका फॉर्म्ला है अब यहाँ पर क्या बात आती है अब यहाँ पर बात आती है हमारे simple future की तो अगर मैं simple future की बात करो थे हैं क्या आ रहा है subject plus will or shall plus work of first form plus object अब क्या होता है यहाँ पर बात आती कि shell का इस्थमाल कहां किया जाता है will का इस्थमाल कहां किया जाता है ऑना ठीक है clear हो गया आपको आई एक एग्मब देख लेते हैं तो सबसे पहली अगर मैं इसके एक्जामबल की बात हम तो इसका अगर आपक की में हाँ जाँगा तो high दो आई एक एक में क्सेंबल देले कि राम कल वहाँ जाएगा या राम कल हैदराबाद जाएगा माल लेते हैं एक हैदराबाद जगह है वहाँ क्या आ रहे राम जा रहा है राम कल हैदराबाद जाएगा तो राम wil go हैderabad हबा Sociedays met with tomorrow राम कल क्या करेगा हैderabad जाएगा यह विल not की जगे मैंने क्या बोल दिया want बोल दिया हना तो जब भी आप इसे बढ़िए जैसे shell not है तो उसका shant हो जाता है तो यह चीज़ें आपको क्या करना है के ध्यान भी रखनी है कि कुछ-कुछ ऐसे word हैं आप इहां पर will not पूरा न बोलनी के वजाये क्या कर सकते हैं मौर्णड का प्रयोग कर सकते हैं अगर इससे को मुझे इंट्रोगेटिव बनाना हूँ तो मैं क्या तो इस तरीके से हमारी सारी चीज़े clear होगी कि simple future में क्या चीज हम लोग को ध्यान में रखनी है clear हो गया नहीं है चलिए हम बढ़ते हैं हमारे अगले tense के type को तो हमारे अगला tense का type है future continuous tense हाना आपको बता है continuous continuous में हो रही है wow मतलब वह कार्य हो रहा है तब आप Spotify क्या करते हैं continuous को प्रस्फर्व करते हैं तो आपको इध्यान रखना है कि future continuous tense क्या है उस end में क्या आता है जैसे आपको दिख रहा होगा रही होगी अना रहे होंगे तो जब भी ऐसे वर्ड हों जो है हमारे उनसे किसी बार क्यों क्या हो रहा है एंड हो रहा है तो महाँ पर हम कह सकते हैं कि महाँ पर क्या आएगा हमारा future continuous chance आएगा clear होगी है यह हना चले एक formula देख लेते हैं इसका formula क्या होता है तो इसका formula होता है जोस्टों subject plus will shall जो common चलेगा future में आपको हर जगे will shall मिलेगा will shall plus b हना b plus verb का first form plus ing plus object अब यहाँ पर extra चीज क्या add हो गई है बी add हो गई हना तो यह आपको ध्यार रखना है एक example देख लेते हैं कि इसका example अगर कोई हम देखें उसके basis में हम समझ सकते हैं कि किस तरीके के formula को हम लोग इसमें समाग कर सकते हैं example महां लेते हैं कि मैं कल वहाँ जाओंगा हना अगर मैं कह रहाँ कि मैं कल महाँ जाओंगा तो i shall be going there tomorrow हाना मैं कल वहाँ जाओंगो तो I shall be going there tomorrow अब यहां पर क्या हो रहा है मैंने होता है आपको mostly I और V के साथ किसका प्रयूँ किया जाता है तो I shall हो गया फिर मैंने क्या यूज किया बी यूज किया आपना I shall be go क्या करता हूं जा रहा हूं तो मैंने work का first form ing जोड़ दिया तो I shall be going there tomorrow हो गया clear हो गया यह आपको चलिए तो हम इसको use करके इसके अलग-अलग variations देख लेते हैं हम इसका negative और interrogative पार्ट देख लेते हैं तो अगर मैं इसका negative पार्ट की बात पर हूं तो क्या हो जाएगा I shall be going there tomorrow मैंने आपको जायता है कि shall not क्या कह सकते है तो I shall not be की जगह मैं है क्या कह रहा हूं I shall be going there tomorrow हाँ अब इसको अगर मैं interrogative में बद दूं तो क्या हो जाएगा शैल I be going there tomorrow क्या हुआ कि जो शैल था वो बी से उठके आगे आगया और यह क्या बन गया शैल I be going there tomorrow और आखिर हमने question mark लगा दिया मतलब इसका क्या है कि यह interrogative sentence में पूरी तरीके से क्या हो चुका है convert हो चुका है clear हो गया यह आपको हना चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसके अलब दूसरे type की मतलब अगर इसका तीसरे type की बात की हम लोग और रेटी बढ़ चुके हैं तो इसका तीसरा type है हमारा future perfect tense हना future perfect tense की बात अगर करें तो देख लेतने कि यह कौन स किसी चीज़ा आती ही जो हम लोग को ध्यान में रखने है चलिए दोस्तों तो अगर किसी भी वात इकेंट में चुके गा चुके गया चुके इंगे आएगा आना ऐसे शब्दों का जब भी क्या होगा word से end होगा किसी भी sentence का end होगा तो वहाँ पर हम लोग हमीशे किसका इस कर किस्टमाल होता है future tense में will के साथ भी have कर स्वाइब कर अचुके वह का होता है खाली present में क्या होता हे है यह हमें ध्यान में रखना है लेकिन हम लोग में वो क्या होता है, खली है रहता है, तो subject plus will shell plus have plus verb का third form plus object, जाना, clear हो गया है, इसमें क्या बता है कि subject था हमार पास, object अमार पास already है, verb की third form इस्थमाल हो रहें, जो हमें पता है, हर perfect tense में क्या होता है, बर्व की 3rd form इस्टमाल की जाती है, यहां पर जो हम future times में पहले से लेकर आ रहे हैं, मुह क्या था, बिल और शेल हमें याद रखना है कि continue यही आएगा, और प्लस इसमें सबसे important चीछ क्या ध्यान में रखनी है, कि इसमें खाली और खाली किस का इस्टमाल की जाता है, have का इस्टमाल की जाता है, clear हो गया, चलिए, example देख लेते हैं, इसका example से आपको और क्या हो जाएगा, clear हो जाएगा, चलिए तो इसका example देख लेते हैं, तो इसका example क्योंगा कि मैं यह homework कर चुका हूँगा, तो इसमें क्या हो जाएगा इसमें आजाएगा हमारा I shall have done I shall have done this homework मैं यह homework कर चुका हूँगा I shall have done this homework अब इसमें क्या हो रहा है शेल के स्थमाल हो रहा है मैंने आपको जाता है I के साथ mostly के स्थमाल किया आता है शेल के स्थमाल किया जाता है लेकिन वो case क्या है, आपके exam point of view से important नहीं है, इसलिए हम लोग खाली shell पे ध्यान रखते हैं, तो I shall have, क्या हो जाएगा, I shall have done this homework, clear हो गया, यहां done क्या हो गया, तो verb का third form हो गया, do, did, done, यह third form हो गया, यह clear हो गया, आपको यह क्या sentence है, अब इसी में हम लोग क्या कर सकते हैं इसको, यह तो हमारा positive हो गया, इसी में हम negative और इसको क्या कर सकते हैं, interrogative में यह बाद चेक कर लेते हैं, तो interrogative में अगर चेक कर मुद क्या जाएगा, I shall have done this homework, मत्ब मैं यह homework नहीं कर चुका हो गया, clear हो गया यह, अगर इसी को मुझे interrogative करना है, तो मैं क्या करूँगा, shell को पहले लिया मुद्ध हो आजयागा, shall I have done this homework, clear, तो इस तरीके से क्या रखना है, आपको यह याद रखना है, कि किस तरीके से यहाँ पे क्या हो रहा है, negative में किस तरीके से convert हो रहा है, और interrogative में किस तरीके से sentence क्या किया जा रहा है, convert किया जा रहा है, हना, चलिए, इसी note पे इसमें आपको ध्यान में रखना है, कि यह सबसे last हमारा type है, इसके बाद क्या होगा, सारे tense खतम हो जाएंगे, हमारा जो next video होगा, उसमें हम लोग क्या करेंगे, हम लोग conversion देखेंगे, किस तरीके कि अगर हमारे पास कोई sentence present में है, तो उसको हम past में भी convert करके देखें, उस पर्टिकुलर tense जित दिया जाएगा, ब्रैकेट में लिखके, यह तो बोल दिया जाएगा कि यह कौन से tense का यह figure out करो, तो यह सारी चीज़े हम लोग अपनारे next video में करेंगे, लेकिन अभी हम लोग क्या बात करेंगे, तो future continuous tense की बात करें, तो future continuous tense में क्या ध्यान में रखन जाता है, जो क्या होता है कि भविश में जाके पूरे होंगे, लेकिन क्या है, अभी चल रही है, मतलब माल लीजे कि मैं यहां से जा रहा हूं और मैं वहां पहुच जाओंगा, तो क्या हो गया, कि मैं यहां से जा रहा हूं, यह काम तो चल रहा है मेरा, लेकिन मैं वहां प shell plus have plus been plus verb का first form plus ing plus object देखिए सारे perfect continuous sentence में आपको एक चीज़ common मिली होगी subject, object हाँ na has ya have जो हम लोग नहीं है क्या किया have कर्स्रमाल किया फिर हमें common क्या मिला हम पर been और फिर verb का first form plus ing तो यह चीज़ आपको ध्यान में रखने हैं और यहाँ पे क्या एक add-on हो गया Will ya shall head down हो गया उनके साथ काया का स्थमाल होगा मेशा have का स्थमाल होगा हाना चलिए example देख लेतें example सहमें क्या होगा और ज्याधा clear हो जाए चलिए अगर इसके example की बात करूं तो माली यह कोई sentence है कि वह ये काम कई घंटोंसे कर रहा है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा, he will have been doing this work since 4 hours, तो यह बहुत बड़ा sentence बन गया, तो अगर मैं यहाँ since 4 years अटा दूँ, तो भी एक sentence बन सकता है, he will have been doing this work, यह भी क्या होगी हमारा sentence बन गया, मैंने इसको और elongate करनी के लिए हमाँ पर 4 years since का इस्तमाल क लिए है, लेकिन अभी आप उसमें मज आईए, हम simple sentence में आते हैं, he will have done, he will have, अगर sentence की बात करें, तो he will have been doing this work, clear होगी आपको sentence कि he will have been doing this work, he के साथ, और she के साथ हमेशन में आपको क्या बता है, कि he, she और किसी प्रकार के ना मारें, तो महाँ पर किस का इस्तमाल किया जाता है, हना, अगर इसी को मैं negative में बदलना, तो negative में क्या हो जाएगा, he won't have been doing this work, हना, और इसी को अगर मुझा यह करना है, interrogate में बदलना है, तो क्या हो जाएगा, मैं विल को पहले ले लूँगा, will he have been doing this work, हना, यह भी एक question हो गया, और इसमें जो for or sentence का use है, वो मैं आपको पहले ही classes में बता चुका हूँ कि केस सरीकेस आपको for customer कहा करना है, और sentence का use कहा पे करना है, हना, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको यह future tense के सारे, जितने भी types से मों clear हो गए होंगे, हमने इसमें negative केस सरीकेसे कौन से sentence बनेगा, interrogative कैसा बनेगा, यह भी क्या कलिया है, द कमेंट करें, और MP परिक्षा के official YouTube channel से जोड़े रहने के लिए धन्यवाद, दोस्तों ऐसी और वीडियो के लिए अभी सब्सक्राइब कीजे, MP परिक्षा चैनल को, और bell icon दवाना ना भूले, और अगर आप किसी भी exam के तैयारी कर रहे हैं, तो अभी download करें परिक्षा आप हुँ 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 हुँ